एवरीवन, आप सबका एक नए वीडियो पर फिर से स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि मैं हर एक अपडेट में आपको जो कि BSNL के 4G और 5G से रिगार्डिंग अपडेट रहता है उसके बारे में जानकारी देता हूं। तो यहाँ पे फिलहाल BSNL 4G और 5G से रिगार्डिंग एक नया अपडेट निकल के आ रहा है, जिस अपडेट के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो अगर आप एक BSNL सिम यूजर हैं तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए आखिरी तक देखिएगा, क्योंकि आप भी जाहिर सी बात है कि BSNL 4G और 5G के इंतज़ार में बैठे हैं कि कब तक BSNL 4G और 5G को लॉन्च करेगा, तब जाकर के हमें जो कि अच्छा खासा सर्विस मिलेगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं Pankaj Sharma, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। चैनल पर रहे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आपको BSNL से कोई भी अपडेट जन की जानकारी चाहिए हो तो आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन के जरिए आपको जानकारी मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं और चलते हैं अपडेट की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम अपडेट की तरफ चलते हैं। तो BSNL के सिम धारकों को एक साल और नेटवर्क की समस्या से जूझना पड़ेगा, जो कि 5G सेवा मिलने के बाद की बात तो दूर है, यहाँ पे 4G सेवा के लिए भी 2024 तक इंतजार करना होगा। तो यहाँ पे 5G की तो बात ही छोड़े, सबसे पहले यहाँ पे हम BSNL 4G की बात करें तो यहाँ पे BSNL 4G को ही अगर हमें चाहिए तो लगभग अभी हमें जो कि 2024 तक का इंतज़ार करना पड़ सकता है। जैसे कि आपको पता है कि BSNL 4G को लॉन्चिंग को लेकर के काफ़ी सारे डेट आते हैं और काफ़ी सारे वो डेट निकल भी जाते हैं, और जो कि फिलहाल हमें जो कि वहाँ पे BSNL 4G देखने को भी नहीं मिलता है। तो आगे की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे ऐसी स्थिति में एक साल उपभोक्ताओं को जो कि 3G network से ही काम चलाना पड़ेगा। तो यहाँ पे जाहिर सी बात है कि अगर BSNL 4G और 5G नहीं आता है तो हमारे पास अगर 3G है तो 3G से ही हमें काम चलाना होगा। तो यहाँ पे बात करें तो बी BTS की कमी से कमज़ोर नेटवर्क के कारण जो कि बरारी, सबौर और मायागंज, जबारीपुर और बी विक्रमशिला कॉलोनी और ईसा कचक और लालू चक सहित दक्षिण शहर में नेटवर्क की समस्या रहती है। कमज़ोर नेटवर्क के कारण उपभोक्ताओं को बात करने में भी परेशानी होती है। तो यहाँ पे जो हम आपको चीज़ें जो जगहों का नाम बताए वो जगह जो कि भागलपुर से जो कि रिलेटेड है, यानी कि भागलपुर के जो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है जो है कि बरारी, सबौर, मायागंज, जबारीपुर, विक्रमशिला कॉलोनी और ईसा चौक और लालू चौक सहित दक्षिण शहर में जो कि नेटवर्क की समस्या रहती है। कमज़ोर नेटवर्क के कारण उपभोक्ताओं को बात करने में भी परेशानी होती है, जिन जिन जगहों का नाम हमने आपको बताया। दो में ही 4G सेवा शुरू होना था, 2022 में ही 4G सेवा शुरू होना था। 2022 का तो बात ही छोड़ दीजिए, 2021 से ये हमें सुनने को मिल रहा है कि BSNL का 4G अब लॉन्च होने वाला है। अब BSNL का 4G हम यूज कर पाएंगे, अच्छा सा जो कि BSNL सर्विस देगा और जिससे हम जो कि BSNL का अच्छा सा सर्विस पा करके काफ़ी खुश रहेंगे। तो ये काफ़ी सारे उम्मीदें हमें जो हमें जो कि देखने को मिलती है और उम्मीदों पे पानी भी फिर जाता है, यानी कि जो डेट देखने को मिलता है वो डेट निकल जाता है, लेकिन BSNL का 4G देखने को हमें नहीं मिलता है। तो संपर्क होने पर जो कि यहाँ पे बता दें कि खड़खड़ाहट की आवाज़, बात करते करते आवाज़ गुम होने, बीच में ही नेटवर्क टूटने की समस्या का सामना करना पड़ पड़ना पड़ रहा है। भागलपुर सहित बिहार के सभी जिलों में 2022 में ही 4G सेवा शुरू होना था, लेकिन बीटीएस की अनुबलता के कारण योजना पर पानी फेर दिया गया, जैसे कि मैंने आपको बताया। दरअसल जो कि डोक डोकलाम युद्ध के बाद चाइना का टेंडर रद्द कर दिया गया था, इसलिए आत्मनिर्भर भारत के तहत जो कि 4G के लिए बीटीएस सहित जो कि सभी उपकरण उपकरण स्वदेशी होंगे। टाटा कंपनी उपकरणों को तैयार कर रहा है। भागलपुर सहित प्रदेश के सभी जगहों पर जो कि चार हज़ार नौ सौ छियासठ बीटीएस की ज़रूरत है। इसमें से जो कि भागलपुर को 350 बीटीएस की आवश्यकता है। बीटीएस की आपूर्ति नहीं होने के कारण 4G सेवा शुरू हो शुरू नहीं हो पा रहा है। 2024 तक आपूर्ति के बाद बीटीएस लगाने में कम से कम दो से तीन माह लग सकता है। तीन पचास तीन सौ पचास नए टावर लगाने की भी योजना यहाँ पे बनाए जा रहे हैं। तो BSNL के अधिकारियों के अनुसार जो कि 4G चालू होने के साथ ही जो कि 1.25 लाख सिम धारकों को हाई स्पीड की सुविधा मिलेगी। भागलपुर में दो सौ बिरासी बीटीएस चल रहे हैं और 350 नए टावर लगाने की योजना चल रही है। तो यहाँ पे खली खलीफाबाग, आदमपुर, तिलका मांझी, नाथनपुर नाथन नगर विश्वविद्यालय क्षेत्र, स्टेशन रोड, अलीगंज, मुजाहिदपुर और भीख भीखनपुर सहित शहर के लगने वाले टावरों के स्थल को चिन्हित किया जा चुका है। 4G के दो टावरों के बीच की दूरी 400 मीटर होगी, लेकिन घनी आबादी क्षेत्र में 200 से 300 मीटर की दूरी पर BSNL के 4G का टावर लगाया जाएगा। तो BSNL के 4G के मोबाइल टावर यानी बीटीएस को यहाँ पे देखा जाए तो भागलपुर शहर में 155 मोबाइल टावर और शेष 100 जो कि मोबाइल टावर ग्रामीण क्षेत्र में लगाए जाएंगे। इसके अलावा बांका जिला में टावर लगेगा। मोबाइल टावर लगने के लिए प्राथमिक सरकारी भवनों को दी जाएगी, इसके बाद निजी मकानों की भी टावर लगाए जाएंगे। तो सबसे पहले जो टावर लगेगा वो सरकारी जो भवन है।
उसको ज़्यादा जो कि प्राथमिकता दी जाएगी। उसके बाद निजी क्षेत्र में यानी कि निजी मकानों पर भी टावर लगाने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। टावर को किया जाएगा कन्वर्ट, ठीक है। तो किस तरह से टावर को कन्वर्ट किया जाएगा इसके बारे में भी हम एक बार नज़र डाल लेते हैं। तो इसके लिए तीन मंजिला भवन को अनिवार्य किया गया है। इच्छुक व्यक्ति अपने मकान पर मोबाइल टावर लगवाने के लिए आवेदन कर सकते हैं। शहर में पहले से थ्री जी के पैंतालीस टावर टावर है जिसको फोर जी में कन्वर्ट किया जाएगा। तो पैंतालीस टावर ऐसे हैं भागलपुर में जो कि थ्री जी में है, उनको जो कि फोर जी में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। कम दूरी पर टावर रहने से बेहतर नेटवर्क कवरेज मिलेगा और एक समय में आवश्यकता से ज़्यादा उपभोक्ताओं उपभोक्ताओं के इंटरनेट का उपयोग करने पर भी स्पीड कम नहीं होगी, ठीक है। तो इस प्रकार से कुछ है। और यहाँ पे निजी कंपनियों के टैरिफ दरों में वृद्धि की गई, लेकिन उपभोक्ताओं के हित को ध्यान में रखकर BSNL ने टैरिफ दरों में वृद्धि नहीं की है। इसका नतीजा भी सामने आया है कि प्रति माह औसतन दस हज़ार उपभोक्ता बढ़ रहे हैं, ठीक। तो जहाँ पे BSNL का नेटवर्क सही है वहाँ पे जो कि उपभोक्ता बढ़ेंगे ही, क्योंकि BSNL का जो भी प्लान्स हैं वो वो प्लान में काफ़ी जो कि कम कीमत के मिलते हैं और सारे निजी कंपनियां हैं उनके प्लान से अगर हम कंपेयर करते हैं तो BSNL के महाप्रबंधक मनीष साहू ने बताया कि बीटीएस की अनुबलता की वजह से 4G network चालू नहीं किया जा सका। 2024 से पहले 4G की बीटीएस आपूर्ति करने की उम्मीद कम है। 4G सेवा चालू होने से हाई स्पीड नेटवर्क मिलेगा। तो कुछ इस प्रकार से जो कि अपडेट निकल के आ रहे हैं जो कि BSNL की तरफ से, जैसे कि मैंने आपको बताया। मैं आपको बता दूं कि BSNL का 4G हो सकता है कि 2024 के जून तक पूरे जो कि ऑल इंडिया ओवर आपको देखने को मिल जाए, लेकिन काफ़ी जगहों पे BSNL का 4G को लॉन्च करने की जो डेट है दिसंबर तक रखी गई है, यानी कि दिसंबर 2023 तक BSNL 4G काफ़ी सारे क्षेत्र में देखने को मिल जाएंगे। लेकिन पूरी तरह से जो BSNL 4G की बात की जाए तो अभी बताया जा रहा है कि जो कि जून में 2024 में BSNL 4G देखने को मिल जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से अपडेट आ रहे थे, जिस अपडेट के बारे में मैंने आपको बताया। आपके क्षेत्र में BSNL 3G है या 4G है, आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर 3G है तो अभी आपके यहाँ इंटरनेट स्पीड कैसा है, आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं कैसे नई वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद, जय भारत।